सावधान हो जाइए, यह दिक्कत आपको भी हो सकती है और यह परेशानी अगर आपको है तो इसकी परिणति अच्छी नहीं होगी। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं कई मित्रों के परामर्श पर डिप्रेशन, जिसे अवसाद कहा जाता है हिंदी में। डिप्रेशन के शिकार लगभग 35 फीसदी लोग हैं देश में। पूरी दुनिया के लोग शिकार हैं। क्या बच्चे, क्या बूढ़े, क्या जवान, क्या पुरुष, क्या महिलाएं, और अंत तो इसका बहुत दुखद होगा। यदि आप मृत्यु से बच गए, आत्महत्या से बच गए, तो भी जीवन आपका कष्टप्रद होगा और उस जीवन जीने का कोई मतलब नहीं है। घिसट घिसट करके और ऐसे करके जीना, चिड़चिड़ापन होना, सामान पटक देना, बात बात में गुस्सा करना, खोए खोए रहना, नींद गायब हो जाना या फिर अधिक नींद लगना, यह सब कारण हैं और यह कारण बहुत ही भयावह है। निदान भी आपके पास है, कहीं खोजने के लिए कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है। यह होता क्यों है, इससे आप बचेंगे कैसे और इसके लक्षण क्या हैं, बहुत आज का जो यह महत्वपूर्ण वीडियो है, आप इसको ध्यान दें। ऐसा नहीं कि मैं कोई विशेषज्ञ हूं और ज्ञान बांट रहा हूं, लेकिन मोटा-मोटा आप भी मनोचिकित्सक हो सकते हैं और इन लक्षणों को जान सकते हैं। जाहिर सी बात है, जिनका धंधा व्यवसाय था, धंधा व्यवसाय चौपट हो गया। यह भी है कि जो लोग दूर देश रहते थे, जो कुछ भी करते थे, नौकरी पेशा व्यवसाय, वह चौपट हो गया। घर आ गए हैं। घर आने के बाद नए तरह से गृहस्थी बसा रहे हैं। पैसे जो थे वह खाने पीने और अन्य सुख सुविधाओं में समाप्त हो रहे हैं। जाहिर सी बात है कि अवसाद होगा। आगे कैसे करेंगे हम? अरे बैंक का पैसा तो अब इतना ही रह गया, लगातार आप निकाल रहे हैं दस हज़ार, पाँच हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, पैसे तो कम होंगे। आपके मोबाइल पर मैसेज आएगा और वहीं से अवसादग्रस्त हो जाएंगे। कई कारण हैं। who ने कहा है कि कुछ दिनों में यह दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी बीमारी हो जाएगी, ऐसा कहा है। और बुजुर्ग से लेकर के युवा तक इसके शिकार हैं। इसके कारण जिस पर हम चर्चा करना चाह रहे हैं, जो मनवांछित इच्छाएं हैं वह पूरी न होना। जैसे आपने पाल लिया है कितना समय में, जैसे मैंने पाल लिया है कि हम मिलियन में करेंगे इतने समय में, अब मिलियन में हो नहीं रहा है, समय बीत गया, हमारे साथ वाला कोई हमसे आगे निकल रहा है। तो एक तो यह बात है कि हम प्रतिस्पर्धी भावना रखें और कहें ठीक है यार, हम भी मेहनत करेंगे, चलो कोई बात नहीं, इससे तो डिप्रेशन नहीं होगा। और अगर हम यह सोचेंगे यार ये निकल कैसे गया, अब हम क्या करें, तो अगर हम ईर्ष्या रखेंगे तो डिप्रेशन होगा। तो एक तो ईर्ष्या से हमें बचने की आवश्यकता है। आ, कर्ज के बोझ से अगर आप दबे हैं तो भी डिप्रेशन होगा। किसी ज्ञात अज्ञात बीमारी अगर आपको है, जैसे पता लग गया कि डायबिटीज़ है, यह भी पता लग गया कि हमको एच आई वी संक्रमित हम हैं, पता लग गया कि ये तो कैंसर के लक्षण है, तो आप अवसाद ग्रसित होंगे और यह अवसाद आपकी जान ले सकता है। अनुकूल कार्य अगर नहीं होगा तो भी आप अवसाद ग्रसित होंगे। अनुवांशिक भी है यह, अगर आपके पिताजी को, दादाजी को, आपके नाना जी को है, नानी जी को है, तो भी यह बीमारी आपके यहाँ आ सकती है। इसलिए अब लक्षण यह है कि आदमी शांत रहेगा, लक्षण यह है कि अधिक सोएगा, लक्षण यह भी है कि उसे नींद नहीं आएगी, खोया खोया रहेगा, किसी पार्टी फंक्शन में नहीं जाएगा, जो अपने लोग हैं उनसे कट जाएगा और फिर मित्र मंडली रिश्ता नाता से उसका संबंध लगातार कम होता जाएगा, चिंतित रहेगा, नकारात्मक नजरिया रहेगा हमेशा, नहीं हमसे नहीं होगा, हम कैसे कर पाएंगे, नहीं होगा हमसे, नहीं होगा, नहीं कर पाएंगे, चिल्ला चिल्ला करके बोलेगा। यह भी होगा, हंसी गायब होगी और बात बात पर गुस्सा आएगी। इसलिए यह कारण यदि दिखें तो आप उनसे बात करें और यह जानने का प्रयास करें कि दिक्कत क्या है। परिवार में बच्चों को भी हो सकता है, अत्यधिक बोझ है उसका है, टीचर को बोझ है कि अब अध्यापक निकाले जा रहे हैं, यह भी बोझ है कि अगर उनको ठीक से पता नहीं है ऑनलाइन क्लास कैसे लेना है, कैसे हमें पढ़ाना है, उन्हें वाइट बोर्ड की व्यवस्था करनी है, उन्हें कैमरे की व्यवस्था करनी है, उन्हें उस तरह का माहौल देना है, छोटा सा घर है, अवसादग्रस्त होंगे। जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके अभिभावक अवसादग्रस्त होंगे क्योंकि उनके पास एक ही मोबाइल है और परिवार के कई सदस्य उसी से देखते रहते हैं। घर का सदस्य जो जिम्मेदार सदस्य है वो चला गया धंधा करने, वह मोबाइल लेकर के बच्चा पढ़ेगा कैसे? यह भी अवसाद का कारण है कि उनके पास इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वीक, बहुत कमज़ोर हैं, तो यह भी कारण है कि मोबाइल खरीद नहीं पाएंगे। कारण यह भी है कि गोल गोल घूमेगा, नेटवर्क नहीं काम करेगा। तो अन्य बच्चे यदि आगे जाएंगे और बच्चा पढ़ना चाहता है, परिवार के लोग भी अपने सीमित संसाधनों में उसे पढ़ाना चाहते हैं, नेट की उपलब्धता नहीं है, तो फिर अवसाद होगा। कमाई है नहीं, विद्यालय फीस मांगेगा, विद्यालय पैसे मांगेगा, तो भी दिक्कत होगी। तो अवसाद में इस समय 35% की बात में जो है उसको सीधे अगर बढ़ा दिया जाए तो मुझे लग रहा है 70% लोग अवसाद ग्रसित हैं वर्तमान माहौल में, घर से निकल नहीं पा रहे हैं। बस में जाएंगे तो भी उनको टेंशन होगा कि हम बस में चढ़ रहे हैं गेट पकड़ के, क्या पता यहाँ संक्रमण न हो और वो वायरस हमसे चिपक न जाए, क्योंकि बहुत से लोग सीट पर बैठ रहे हैं तो सीट पर बैठेंगे तो उन्हें अब यहाँ तो हाथ जाएगा ही, यहाँ ना चिपक जाए, यहाँ कहीं ना आ जाए। सैनिटाइज़र है तो बार बार उसको लगाएंगे, लेकिन फिर भी उन्हें आशंका बनी रहेगी। बगल के सीट वाले को आप रोक नहीं सकते, अगर उसको खांसी आ गई तो फिर बीमारी आपकी शुरू हो गई कि भैया तीन चार बार तो हम ही को ऐसे लगता है कि कहीं ऐसा नहीं ना है कि संक्रमित हो रहे हैं। बहरहाल बच करके रहता हूँ। चलिए भैया, हम लोग अब आते हैं कि यह सब तो कारण हो गए कि कौन से कारण हैं। अब हमें निवारण पर चलना है। निवारण में सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे शास्त्रों में भी कहा गया है कि शब्द है संतोष। संतोष तुल्यम धनम अस्ति नान्यत, संतोष से बड़ा कोई धन नहीं है। इसके एक कारण को हमने नहीं बताया। एक जो युवा वर्ग लगातार आत्महत्या कर रहा है, पुराने लोग भी आत्महत्या कर रहे हैं, और आत्महत्या के मूल में है कि झेल नहीं पा रहे हैं। और जैसे अगर कहीं प्रेम के संबंध हैं, शादी कहीं और हो रही है, इनके मन वांछित शादी नहीं हो पाई, प्यार में धोखा मिला, तो यह भी एक बड़े कारण है। लेकिन बड़े-बड़े लोग भी आत्महत्या कर रहे हैं। अभी एक सिने जगत के अभिनेता ने आत्महत्या किया, खोजबीन चल रही है कि कारण क्या है आत्महत्या का। डिप्रेशन में रहे होंगे, अभी तो बाद में बात आएगी। लेकिन बड़े-बड़े लोग भी इस तरह से, भारतीय प्रशासनिक सेवा जो देश की सबसे बड़ी परीक्षा उत्तीर्ण करके लोग जाते हैं, कई आईएएस और आईपीएस ने भी आत्महत्या किया। न्यायिक सेवा के लोग भी आत्महत्या करते हैं, उसके मूल में कहीं ना कहीं डिप्रेशन है। चलिए हम बात करते हैं कि इसे हम, इससे हम कैसे बचें। एक तो यह है कि भैया हंसी अगर गायब है तो हंसी किसी प्रकार से ले आइए, और बच्चों के साथ, अगर छोटे बच्चे आपके घर में हैं तो बच्चों के साथ बच्चा बन जाइए, उन्हीं के साथ खेलिए, उन्हीं के साथ दौड़िए, उन्हीं के साथ घुटनों के बल पर चलिए, कभी पीठ पर बैठाइए और उनके साथ खिलखिलाइए, देखिए उनको। दूसरा विषय है कि अगर आप फालतू बैठेंगे तो आपको डिप्रेशन होगा। फालतू किताब न बैठें, किताब कापी और इसे आप लगातार मित्रता की सूची में इन्हें रखें, मनपसंद कहानियाँ पढ़ें, कुछ पुरानी फिल्में देखें। और संगीत इससे बचने का एक बड़ा कारण है। संगीत में आप अच्छे गीत सुनें, स्वयं गुनगुनाएं, अगर वाद्य यंत्र कोई आपको आता है तो आप बजाएं उसे, तबला, ढोलक, हारमोनियम, सितार, गिटार, वायलिन इत्यादि इत्यादि, बांसुरी, सब हो सकता है। सीखें उसमें, सीखने का प्रयास करें, सीखने का कोई समय नहीं होता है। प्राणायाम और व्यायाम, व्यायाम जरूर करें। अगर यह करेंगे तो आपका पसीना निकलेगा और आप एकाग्र होंगे। ऐसे चलें और करने की आवश्यकता है, ऐसे करें। अगला विषय है क्षमा करना सीखें। तो ऐसे इसमें भी डिप्रेशन होगा। आप अगर रोजगार की दिशा में है, आपसे कोई आगे निकल रहा है तो भी डिप्रेशन होगा, जैसा कि मैंने पहले भी बताया। अगर आपसे पढ़ाई में कोई अच्छा निकल रहा है तो भी डिप्रेशन होगा। अगर आप खेल के क्षेत्र में हैं उसमें कोई आगे निकल रहा है तो भी आपको, अगर आप सकारात्मक सोच के धारक नहीं हैं तो अवसाद ग्रसित होंगे और वो उस अवसाद की परिणति बहुत ही भयावह होगी, जैसा कि देखा जा रहा है। क्षमा करना सीखें, अगर ऐसा होता है तो उन्हें आप क्षमा कर दें। जैसे कमल टावरी जी भारतीय प्रशासनिक सेवा के अफसर रहे और बयालीस तैंतालीस साल पहले हमारे यहाँ डीएम रहे, तो वह कहते हैं मैं क्षमा कर देता हूँ। मैं कहता हूँ कि यह नहीं जानता हमारे बारे में, जो ऐसा कह रहा है, गाली दे रहा है हमारे बारे में, ऊल जुलूल कर रहा है, तो यह तो नहीं जानता। लेकिन कमल टावरी तुम्हें तो पता है कि तुम क्या हो। कमल टावरी तुम्हें ऐसा नहीं, क्षमा कर दो, क्षमा कर दो। एक क्षमा बहुत बड़ा गुण है, लेकिन भैया ये तीसरे चरण का है। पहले चरण में तो प्रतिक्रिया बाद है, दूसरे चरण में पहले में है कि हम इनका जवाब देंगे, हिम्मत कैसे हुई कैसे बोल दिया। दूसरा चरण है कि छोड़ो यार, अपना काम करना है हमको, और हम क्यों इन पर ऐसे। आसमान से कुछ पक्षियां जा रही थी, अभी दिमाग उधर चला गया है ऐसे। कितना बढ़िया, इन, इनका भी आनंद लीजिए। कल रहो आप पक्षियों को चारा डालिए। हमारी छोटी बहन उषा है, कम से कम तीन सौ पक्षियां उनकी अच्छी दोस्त हैं। उसमें गौरैया है, मैना है, कबूतर है, इस तरह से अन्य अन्य पक्षियां हैं, कौवा हैं, सब आते हैं और उनके लिए वह चारा का इंतजाम करती हैं। पहले कच्चा चावल डालती थी, अब पका करके डालती हैं। उनके लिए घोंसला बनाया गया है, कई घोंसले, किसी में बुलबुल रहती हैं, किसी में गौरैया रहती हैं, किसी में अन्य प्रजाति की पक्षियाँ रहती हैं। यह भी एक कारण है। गमलों से दोस्ती करिए, कुछ सब्जियाँ उगाइए, तुलसी का पौधा उगाइए, कुछ फूल पत्तियाँ आपके पास हों उनके साथ फोटो खींचिए, कभी भंवरों को गुनगुनाते हुए देखिए। हमने अपनी सीमाओं को बांध लिया है दोस्तों कि हमारी सीमा यह है। हमने कभी पक्षियों को उड़ते हुए, जो हमारे विहंगम साथी हैं, उन्हें हमें हमने कभी नहीं देखा और उनका अनुकरण नहीं किया। उन्होंने कोई सीमा नहीं बनाया, बनाया अपनी। हमने सीमा बांध दिया, हम हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, हम पंडित हैं, हम ठाकुर हैं, हम दलित हैं। अभी एक आ, सज्जन का आया था, आ, पिताजी के साथ हमने कोई वीडियो किया था, तो उसमें उन्होंने कहा कि माता शत्रु पिता बैरी, ऐसे कह करके कि वह माता पिता शत्रु और दुश्मन के समान है, बैरी के समान है, जो अपने बच्चों को नहीं पढ़ाते हैं। तो उन्होंने कहा कि शूद्रों को तो पढ़ाने के लिए शास्त्र में मना किया। भैया हमने तो नहीं देखा किस किस शास्त्र में ऐसा कहा गया है। तो अब अब उससे निकलने की आवश्यकता है। अगर कहीं कुछ रहा भी होगा तो उसको निकल जाइए वहाँ से, वहाँ से वापस होकर के आइए नए जीवन में, नए, नया, नई सुबह का नया सूर्योदय पूर्ण प्रभा के साथ आपका इंतजार कर रहा है, तो आप उसका आनंद लीजिए। डिप्रेशन में धूप, अगर आप धूप लेते हैं तो अभी आपको फ़ायदा करेगा। गिलास का पानी पीजिए और गुनगुना पानी पीजिए, ठंडा पानी पीजिए, गहरी सांस लीजिए और ऊर्जा से लबरेज होकर के कहिए चलिए मैं बड़ी लकीर खींचूंगा, इनसे मुझे आगे रहना है। लेकिन उस आगे रहने में, उस प्रतिस्पर्धा में हमें घृणा का भाव नहीं रखना है, उसमें होड़ की भावना होगी तब तो हम ठीक रहेंगे। और भैया अगर परेशान, मुझे भी कभी-कभी होता है, ऐसा नहीं है कि मनुष्य हूँ, जाहिर सी बात है, लेकिन निकलने का प्रयास करता हूँ। निकला ऐसे ही जाता है देख करके। कभी आपने किसी ऐसे व्यक्ति को देखा है जो फक्कड़ है और शर्ट वर्ट नहीं पहनाया, ठहास करके हंस रहा है, कहीं सो गया, कितना बढ़िया जीवन है। अंतिम बात कह करके अपनी वाणी को विराम दूंगा। आ, एक कुली, कुली रेलवे स्टेशन का कुली, आ, सिर पर गट्ठर रखे था, पीठ पर भी गट्ठर था, इधर भी गट्ठर, इधर भी गट्ठर, और सीढ़ियाँ चढ़ रहा था, खूब मौज में सीढ़ियाँ चढ़ रहा था। तो दुनिया के सबसे धनवान व्यक्ति ने उसे देखा और कहा, देखता रह गया, कहा काश हम अपनी पूरी संपत्ति देकर के भी इस व्यक्ति का हम स्वास्थ्य खरीद पाते। आशा करता हूँ आज का वीडियो बस इतना ही, आप सभी को अच्छा लगा होगा। दोस्तों मैं कोई मनोचिकित्सक नहीं हूँ, लेकिन हजारों लोगों का इस तरह से इलाज किया गया है, जानने का प्रयास किया गया है। तारे ज़मीन पर इस जो आमिर खान की फिल्म है, इस तरह से तमाम फिल्में हैं जो आपको यह बताएंगी कि किस तरह से हम बच्चों के मनोभाव को जानेंगे, वजह क्या है। टीचर को भी एक मनोवैज्ञानिक होना पड़ेगा। आ, उस दिशा में विनम्रता के साथ आ, आप सभी को आ, आपका आभार जताता हूँ, आपको प्रणाम करता हूँ और यह कहना चाहता हूँ, ज़िंदगी जिंदा दिली का नाम है, ज़िंदगी जिंदा दिली का नाम है, मुर्दे क्या खाक जिया करते हैं। आइए अवसाद की ऐसी की तैसी और बढ़िया से जिएंगे। वो लोग भी जी रहे हैं जो एक तिरपाल लगा करके, एक पॉलीथीन का ऐसे डाल करके लकड़ी लेकर के आते हैं और बच्चे टुकुर टुकुर देख रहे हैं कि एक रोटी दो रोटी मिल जाएगी। वो अभी खुश हैं, वो अभी अपने जीवन से खुश हैं। तो हमें आपको तो परमात्मा ने बहुत दिया है, दो दो हाथ करेंगे, मेहनत करेंगे, और जिसने जन्म दिया है, जो दीनी है चोंच वह देंगे चारों। नमस्कार।